हईलो फ्रेंड्स, आज मैं आप दोगों को जो टाटा मेमोरियल होस्पितल में जो कार्ड यूज़ होता है जिसपे टॉप अप होता है, जिसके दोरह सारे जैक अप होते हैं, उसको उनलाइन उसमें रिपोर्ट कैसे देखी जाए, टॉप अप कैसे किया जाए, उसके बारे म में बताने जा रही हूं तो सबसे पहले आप गूगल होता है जहां पर हर चीज स clown की जाती है वहां पर टाइप करेंगे टाटा स्वित और स्भरेंगे टाटा मेमोर्याल रिपोर्ट सेंट और स्वस्वितूर्ड नो程 में आपको एक लिंक ओपन होगी जिसमें उपर होगा tmc.government.in ये डारेक्ट लिंक भी टाइप करके आप उसके जो साइट है टाटा मेमोरियल के उसके जा सकते हैं जैसा कि फोटो में दिखाया गया है उसके बाद टाटा मेमोरियल का एक पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपकी फोटो होगी सॉरी टाटा मेमोरियल का एक लॉग इन पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको आपका जो फाइल नमबर है cr ccp something something जैसे मेरा cr 22658 है वो डालेंगे देन हमारा पासवर्ड हम सैट करते हैं वो डालेंगे और लॉग इन करेंगे तो लॉग इन हो जाएगा बाई चांस आप पासवर्ड फूल गए हैं तो आप नीचे फॉर्गोड पासवर्ड कर सकते हैं जिससे ओटी पे आएगा आपके रजिस्टर मोबाईल नमबर पे वो नीचे आपका सारा डिटेल होगा कि रेजिस्टरेशन कब हुआ था आप कितना बैलेंस कार्ड में जो मेरे नेक्ट फोटो में आपको दिखेगा उसके साइड में टॉप अप है वहां पे टच करके आप उसका बैलेंस डाल सकते हैं कार्ड में क्योंकि वो ऑनलाइन ही डलत रीका है उसके बाद जो नीचे है अल रिपोर्स उसके टच करिए लगए जो आल रिपोर्स पे आप टच करेंगे तो आपकी इस सारी रिपोर्ट टाटा मैमोरियल में जब से प्रजेंट तक जो भी टेस्ट हुएं सारी रिपोर्ट आ जाएंगी उसकी डेट आ जाएगी उसका टाइप आ जाएगा ठीक है और जो उसमें फाइनल रिपोर्ट है जिसमें ब्लू और या ग्रीन से होगा हाइलाइट उसपे आप टच करेंगे तो आपको जो फाइनल रिपोर्ट है आपकी पूरी रिपोर्ट ओपन हो जाएगी जिसका आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं उसका आप ऑनलाइन भी देख सक सकते हैं और टाटा मेमरेल का कार्ड यूज कर सकते हैं उसके अलावा कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करिएगा थैंक यो सो मच फ्रेंड़